नमस्कार, कैसे हैं आप? 2024 के शुरुआती महीने में, महीने भर के अंदर 5 भारत रत्न, और इस 5 में मात्र एक एलके आडवाणी हैं जो प्रधानमंत्री मोदी की राजनीतिक गुरु कह लीजिए, भाजपा से जोड़ लीजिए, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री। 4 भारत रत्न गैर भाजपाइयों को, एक तो खैर खुद ही वैज्ञानिक हैं, लेकिन ये वो वैज्ञानिक हैं स्वामीनाथन जी जिन्होंने प्रधानमंत्री मोदी की नीतियों का विरोध किया था किसान आंदोलन में। लेकिन इस भारत रत्न ने विपक्ष को तिलमिला दिया है। मोदी के हर फैसले विपक्ष को तिलमिला देता है। चौधरी चरण सिंह के भारत रत्न से जहां उत्तर प्रदेश की राजनीतिक समीकरण तिलमिला गई, वहीं पीवी नरसिम्हा राव के भारत रत्न ने सबको चौंका कर रख दिया है। सोनिया गांधी के तो गाल पर झन्नाटेदार थप्पड़ लग गया ऐसा मानो। जब संसद में उनसे पूछा गया तो उनका जवाब ऐसा था कि लगा जैसे वो तिलमिला गई हुई है। हम आज इसको समझने की कोशिश करेंगे कि भारत रत्न के इसके मायने क्या हैं, उसमें विशेष रूप से पीवी नरसिम्हा राव के योगदान पर क्या साजिश उनके साथ हुई, उन तमाम चीजों को समझना जरूरी है। और भारत रत्न जब नरसिंह राव को मिला तो भारत में खैराती गैंग क्यों पागल हो गया, क्यों तिलमिला गया? क्या नरसिंह राव भारतद्रोही थे? क्या नरसिंह राव एंटी नेशनल थे? क्या नरसिंह राव आरएसएस से जुड़े हुए थे? तो फिर लेफ्ट लिबरल गिरोह की पूंछ में आग क्यों लग गई है नरसिंह राव से? इसे समझना बहुत जरूरी है। और चुनाव परिणाम इलेक्शन के तुरंत बाद पाकिस्तान में आ गए हैं, इसके क्या मायने हैं? और हल्द्वानी में जो कुछ भी हुआ है उसके पीछे का सच, उसके पीछे का षड्यंत्र क्या है, इन तमाम चीजों को हम समझेंगे। सतीश जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सर नमस्कार।
नमस्कार मनीष जी, दर्शकों को भी नमस्कार।
सर, प्रधानमंत्री मोदी अपने हर फैसले से चौंकाते हैं, ये हम लोग अक्सर जिक्र करते हैं। जहां कोई सोच नहीं पाता वहां से उनकी सोच शुरू होती है। आज एकाएक शुरुआत में हुआ कि 2 भारत रत्न, फिर पता चला 3 भारत रत्न। और जिस तरह से आमतौर पे होता है कि प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल में एक भी खबर किसी बड़े बड़े तुर्रम खान पत्रकारों ने ब्रेक नहीं किया, उन्होंने जमीन हिला दी है। उनकी हर खबर उनके द्वारा ट्वीट से ही पता चलता है। मैं टेलीविजन चैनल देख रहा था, एकाएक खबर ब्रेक हुई कि चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न, तो पता चला कि चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न। मैं ट्विटर पे गया तो देखा कि तट झट से गिरा नरसिंह राव को भारत रत्न। तो टेलीविजन चैनलों पे भी ब्रेक होना शुरू हो गया और बहुत देर तक बहस ये हुई कि इन दोनों को भारत रत्न, फिर स्वामीनाथन को भारत रत्न। एक दिन में 3 भारत रत्न। अभी कुछ दिन पहले ही आडवाणी जी को मिला था तो सांप सूंघ गया था भारत द्रोहियों को, उससे पहले कर्पूरी ठाकुर। 5 भारत रत्न महीने भर के अंदर। मैं देख रहा हूं कि खैराती कह रहे कि ये रेवड़ी की तरह बांट रहे हैं, लेकिन बांटा भी रेवड़ी की तरह, तो एक आडवाणी जी को छोड़ करके bjp और संघ से जुड़े हुए कोई नहीं है। इस 5 भारत रत्न में आज के 3 भारत रत्न पर यदि हम चर्चा करें सर, उसमें आपको सबसे ज्यादा चौंकाने वाला किसका भारत रत्न लगता है और क्यों लगता है?
नहीं, चौंकाने वाला मनीष जी है कि भैया कोई ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं होना चाहिए था इसलिए चौंक जाने। मैंने कहा ना कि मैंने तो ट्वीट में भी लिखा था कि ये सबसे सुखद आश्चर्य, मतलब आश्चर्य से सराबोर कर दिया, और ये वास्तव में चौंकाने वाला था क्योंकि कोई उम्मीद नहीं कर रहा था, और अचानक नरसिंहा राव को देना, तो जिनको थोड़ा बहुत राजनीति जिन्होंने करीब से देखी है, जो पत्रकार वर्ग है अपना, या जो गंभीरता से आम आदमी जिसने सीनियर सिटीजन जो होंगे खासकर, उन्होंने देखा तो जो जिन्होंने नरसिंहा राव की राजनीति को मनीष जी देखा समझा है, उनको वास्तव में हृदय से प्रसन्नता हुई होगी। क्योंकि अगर आप कांग्रेसी प्रधानमंत्रियों की बात करिए तो संभवतः लाल बहादुर शास्त्री, उनका छोटा सा कार्यकाल था, 1.5 साल का था, तो हाँ 1.5 साल के करीब था, तो उनका उतना उनको काम का मौका नहीं मिला। उनके साथ क्या हुआ तो हत्या हुई, जो भी षड्यंत्र था। लेकिन मैं कांग्रेसी प्रधानमंत्री जितने हुए हैं उनमें मैं नेहरू और इंदिरा दोनों को शामिल कर रहा हूँ, जो जिनका 16-17 साल का है। लेकिन सर्वश्रेष्ठ अगर किसी आदमी का प्रदर्शन था एक प्रधानमंत्री के रूप में तो नरसिंहा राव का था। और नरसिंहा राव के साथ कैसी साजिश हुई वो भी अभी बताऊंगा, जो आपने कहा ना खैराती तिलमिलाए हुए हैं, ये इनका षड्यंत्र एक तरह से narendra modi ने चिथड़े उड़ा दिया। आज जब नरसिंहा राव को भारत रत्न मिला है तो मनीष जी वो नई पीढ़ी जिसका संभवतः जन्म भी नहीं हुआ होगा जब नरसिंहा राव प्रधानमंत्री पद से हट गए, 96 में हट गए, मई 1996 में, 91 से 96 थे, तो उसका तो जन्म ही नहीं हुआ था। और किस तरह से हत्या करी, राजनीतिक हत्या करी नरसिंहा राव की, वो चीजें इतिहास के पन्नों में दबी हुई थी। और भारत रत्न ला दे के प्रधानमंत्री मोदी ने अब वो दोबारा लोगों की जिज्ञासा पैदा करी है, खासकर मैंने कहा ना नौजवान पीढ़ी या जिनका ज्यादा लेना देना नहीं रहा था वो भी अब गूगल पे सर्च कर रहे हैं कि नरसिंहा राव कौन, इसको इस आदमी को भारत रत्न क्यों दिया गया। तो मनीष जी अभूतपूर्व योगदान, मैं दर्शकों को कहूंगा कि यार एक तो वो पहलू जुड़ा हुआ है नरसिंहा राव से, जिसकी तो कभी इन खैरातियों ने चर्चा ही नहीं की मनीष जी, कभी नहीं चर्चा की, बिल्कुल ब्लैकआउट कर दिया। कि ये बता दूं कि नरसिंहा राव उन भारतीय राजनीति के समझिए उन पुरोधाओं में से हैं जो ओवैसी के बाप दादों से लड़े थे और सशस्त्र संघर्ष किया था, क्रांतिकारी की भूमिका में थे वो। ये जो हमारा, हम 15 अगस्त 1947 को आजाद हो गए थे, लेकिन हैदराबाद जो उसका जो विलय हुआ है वो 17 सितंबर 1948 को मनीष जी विलय हुआ है, यानी 13 महीने बाद। और वो लड़ाई पहले से चल रही थी। नेहरू चरणों में लोटा हुआ था निजाम के। वो सब जानते कि अगर सरदार पटेल ना होते तो भगवान जाने क्या होता। नेहरू की उसमें सरदार पटेल का सीधा हस्तक्षेप था और कैसे वो हैदराबाद भारत में उसका विलय हुआ, जबकि वहां बहुसंख्यक हिंदू थे। उससे पहले मनीष जी जो सशस्त्र संघर्ष हो रहा था उसमें एक क्रांतिकारी के रूप में नरसिंहा राव तब जूझ रहे थे अब ओवैसी के बाप दादों से। तो एक तो वैसे खैरातियों को पसंद नहीं, क्योंकि वो निजाम और फिर ओवैसी और मुस्लिम वाला एंगल आ जाता है। तो उस आदमी ने एक तरह से अपनी जो राजनीतिक शुरुआत थी वही भारत के लिए लड़ने के लिए की थी। और दर्शकों से मैं आज क्योंकि उनको भारत रत्न दिया गया है, तो नरसिंहा राव को अगर समझना हो तो उन्होंने अपनी जो आत्मकथा लिखी उपन्यास के रूप में, क्योंकि विवाद ज्यादा हो जाता अगर वो सही नाम से लिख देते, थोड़ा इशारों में थोड़ी गरिष्ठ है वो किताब, अंतर्गाथा पढ़ी है। एक तरह से मैं कहता हूँ कि जो राजनेता है, राजनीति करने वाले हैं, उनके लिए वो गीता की तरह है। तो वो पूरा एक तरह से कच्चा चिट्ठा भी उसमें खुलता है इन कांग्रेसियों का। तो 1948 जब जिसमें आज की तारीख में तो कोई कांग्रेसी है ही नहीं उतना लंबा, ये मल्लिकार्जुन तो खड़गे क्या कर रहा था 1948 में, जरा ये बताए, हिसाब किताब दे जो दुनिया ज्ञान देता है। तो नरसिंहा राव की शुरुआत मनीष जी वहां से। लेकिन आज जो हम भारत को देख रहे हैं, तरक्की के रास्ते पर जाते हो, तो मनीष जी दो घटनाएं ऐसी हैं जो पूरी तरह से इन माँ बेटे और बाप, ये जो rahul gandhi घूम रहा है, इसके बाप को भी बेनकाब कर देते हैं नरसिंहा राव की कार्यशैली। और इसीलिए जानबूझकर जो मनीष जी ने कहा, मैं उसको बार बार याद दिला रहा हूं कि इसीलिए खैरातियों की पूरी फौज आग उगलने में जुट गई कि नरसिंहा राव को क्यों मिल गया, नरसिंहा राव को क्यों मिल गया। अभी चरण सिंह भी बताता हूँ मनीष जी। नरसिंहा राव मनीष जी 1991 में ये सब जानते हैं कि चंद्रशेखर की सरकार जाके सोना गिरवी रखाई थी, लेकिन मैं आज और स्पष्ट कर दूं कि उसमें चंद्रशेखर की सरकार का कोई दोष नहीं था, या उसमें वीपी सिंह का भी कोई दोष नहीं था। वीपी सिंह 9 महीने के लिए प्रधानमंत्री और चंद्रशेखर 4 महीने के लिए प्रधानमंत्री, क्या कर देते वो? तो ना तो उन्होंने कुछ अच्छा किया ना बुरा किया, और जो परिस्थितियां थी उससे संभालने का मौका ही नहीं था उनके पास, तो वो जाके सोना गिरवी रखा गया था। लेकिन जरा उससे जुड़ी कहानी और है मनीष जी कि ये rahul gandhi जो आज ढिंढोरा पीट रहा है कि narendra modi ने अर्थव्यवस्था तबाह कर दी, ये जरा सच क्यों नहीं बताता इस देश को मनीष जी? 1985 में जब इसका बाप बना प्रधानमंत्री इस देश का, तो हमारा जो फॉरेन रिजर्व था वो 5.4 बिलियन डॉलर था, 5.4 बिलियन डॉलर, और 415 410 सीटें, मतलब 400 से ज्यादा हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार हुआ कि 400 से ज्यादा सीटें लेकर ये बैठा था प्रधानमंत्री कुर्सी में, कहीं किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं था। और ये खैराती कैसा ढोल पीटते कर, वो तो कंप्यूटर ले आया, फलाना ले आया, ढिमाका ले आया, राजीव गांधी के लिए नाचा करते हैं बेस्याओं की तरह। ये नहीं बताते कि 1985 में 5.4 बिलियन डॉलर के साथ जो हमारा फॉरेन रिजर्व था, और जब विदा हुआ 1990 में, दिसंबर में चुनाव आ रहा था, समझिए मार्च 90, तो वो जो फॉरेन रिजर्व था वो बढ़ने के बजाय मनीष जी उसमें समझिए करीब करीब 40% की कमी आ गई थी। और जब ये राहुल गांधी का बाप जब विदा हुआ प्रधानमंत्री पर कुर्सी से, तो हिंदुस्तान का जो फॉरेन रिजर्व था वो 3.3 बिलियन डॉलर था। ये जो कलई खुलती है अभी नरसिंहा राव के लोग क्यों नापसंद करते हैं, <coughs> तो ये कांग्रेसी जरा आके बताए कि ऐसी कौन सी आफत आ गई थी कि 1985 से 1990 में 40% हमारा विदेशी मुद्रा का भंडार घट गया था। तो वो मार्च 1990 में जब तुम 3.3 बिलियन डॉलर दे रहे थे तो क्या कर देते वीपी सिंह 9 महीने में, क्या कर देते चंद्रशेखर? और वही हुआ मनीष जी, उस समय अफरा तफरी हुई, जो है किस तरह की अव्यवस्था रही। और जब सोना गिरवी रखने की नौबत आई थी तो तब उसमें एक बिलियन डॉलर घटा था, 2.2 बिलियन डॉलर पे हमारा फॉरेन रिजर्व था। तो 5.5 बिलियन डॉलर से वहां तक पहुंचा देने में तो सबसे बड़ी भूमिका राजीव गांधी की थी। तो ये उसकी भी जिक्र कभी नहीं करते ये, क्योंकि वो तो सच है, तो उसको तो नकार नहीं सकते कि आर्थिक उदारीकरण शुरू किया, लिबरलाइजेशन शुरू किया। लेकिन एक और करिश्मा जो नरसिंह राव ने किया उसका जिक्र नहीं करते, क्योंकि उसमें rahul gandhi का बाप बेनकाब हो जाएगा कि वो पूरी तरह से अकर्मण्य, नकारा, निकम्मा, असफल प्रधानमंत्री था कि इतने 400 सीटों से ज्यादा का बहुमत लेके और 5.5 बिलियन डॉलर का उसने विदेशी मुद्रा भंडार 3.5 बिलियन कर दिया, 3.3। और जब नरसिंहा राव ने मनीष जी संभाला तो सोना गिरवी रखा हुआ था और हमारा विदेशी मुद्रा भंडार 2.2 बिलियन डॉलर पे था। और उस आदमी ने 5 साल के अंदर ये करिश्मा किया कि वो जब उन्होंने विदा ली है 96 में, तो मनीष जी वो जो 2.2 बिलियन था वो 25 बिलियन डॉलर था, और सारा सोना जो गिरवी रखना पड़ा था वो गिरवी लेके वापस आए थे। तो ये नरसिंहा राव की एक ऐतिहासिक अभूतपूर्व उपलब्धि थी। मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये समझिए, प्रधानमंत्री narendra modi ने कोई राजनीतिक कारणों से उनको नहीं दिया है। उस आदमी के साथ सर्वाधिक अन्याय इस देश के इन खैरातियों ने, क्योंकि इन्हीं का जलवा चलता था। और एक जो पाप किया इन्होंने, अन्याय नहीं किया नरसिंहा राव के साथ, इन्होंने जो पाप किया है अभी मनीष जी उसको बताएंगे, मैं दिखाएंगे आपको।
तो ये उपलब्धियां थी। बाकी आर्थिक, और ये जो मनमोहन सिंह के बड़ा खोपड़ी में सेहरा बांधा करते हैं खैराती, ये सिर्फ इसलिए बांधा करते हैं ताकि नरसिंहा राव की तरफ आपका ध्यान ना जाए, नरसिंहा राव की उपलब्धियों, उनकी सफलताओं की तरफ आपका ध्यान ना जाए।
सर उस
इसलिए अगर ये मनमोहन सिंह बड़ा काबिल था तो फिर 2004 से 2014 तक इसने तीर क्यों नहीं मारा? ये बड़ा काबिल था तो उस समय तो 5 ही साल के लिए मौका मिला था, तो इसने तीर मार दिया। और 4 से 14 तक 10 साल तक क्या कौन सी घास छीलता रहा ये आदमी? ये आदमी बड़ा एहसान फरामोश था, ये बता रहा हूँ, इससे ज्यादा कृतज्ञ और एहसान फरामोश आदमी नहीं हो सकता जब बात नरसिंहा राव की आती है। मनीष जी, नरसिंहा राव की लाश को जब अंदर नहीं जाने दिएगा congress कार्यालय के, ये आदमी गूंगा बना रहा मनमोहन सिंह।
सर मुझे
और जिनको तो मैंने कहा जो सीनियर सिटीजन होंगे उनको अच्छे से याद होगा कि 1991 तक किसी ने नाम नहीं सुना था कि मनमोहन सिंह नाम की चिड़िया कौन है। वो जो नौकरशाही थी उसको मालूम था कि ये वर्ल्ड बैंक में रहा है, फलाना रहा, ढिमाका रहा है। इसको नरसिंहा राव एक तरह से लाइट मिला और उसको फ्री हैंड दिया गया था। जरा उस समय की रिपोर्टें पढ़िए कि इससे पूछा था नरसिंहा राव ने क्या हो, तो इसने ये होगा लेकिन बड़ा बवाल हो जाएगा। तो नरसिंहा राव ने कहा था जो हो ये तुम करो और बाकी मैं इसका जो बैकलैश है वो मैं झेलने को तैयार हूँ, क्योंकि देश को जरूरत है। और वो जो आर्थिक स्थिति है तो उसका आनंद हम लोग भी ले रहे हैं जिसकी शुरुआत उन्होंने की थी। लेकिन उससे ज्यादा महत्वपूर्ण मनीष जी एक बात और है जो खैरातियों के आग लगती है, जो पाकिस्तानी एजेंट है उनको आग लगती है कि समझिए 1960, हाँ संभवतः 1960 या 1950 में, 1950 में ही, 1950 में मनीष जी इजराइल को मान्यता तो दे दी थी, लेकिन इजराइल के साथ हमारे किसी प्रकार के कूटनीतिक या राजनीतिक संबंध नहीं थे। जबकि उसने 1965 की लड़ाई में हमारी मदद की, 1971 की लड़ाई में हमारी मदद की, लेकिन उसके बावजूद ये कांग्रेसी सरकार जब तक रही तब तक इन्होंने कोई संबंध नहीं रखे। ताजुब होगा आपको कि हाँ बिल्कुल तो एक तरह से खाड़ी उसमें है, पड़ोस का देश है और इतनी मदद कर रहा था, आउट ऑफ वे जाके कर रहा था, लेकिन भारत के किसी भी प्रधानमंत्री या मंत्री ने 1987 तक इजराइल के प्रधानमंत्री से भेंट नहीं की मान्यता देने के बावजूद। और 1987 में जो पहली भेंट हुई इजराइल के प्रधानमंत्री से वो हुई है 1987 में, वो भी राजीव गांधी से, वह यूएन का जो समय था, समिट थी, उसमें एक तरह से जैसे दुनिया भर के नेता आते तो वहां पे पहली बार राजीव गांधी की शिमोन पेरेस से भेंट हुई थी, अन्यथा ये बहिष्कार किए हुए थे। और उस इजराइल के साथ नरसिंहा राव नीति को राजनीतिक संबंध भारत के शुरू किया और उसका फल हम भोग रहे हैं आज की तारीख में। तो नरसिंहा राव ने एक तरह से पूरा जो छोटा पजामा बड़ा गैंग है, छोटा पजामा बड़ा कुर्ता गैंग, इसकी तरह से ये तभी आग बबूला हो गया। तो बाबरी मस्जिद का जो बहाना बनाते हैं मनीष जी, जिस समय इजराइल के साथ नरसिंहा राव ने संबंध स्थापित किए तो इनको सबको आग लग गई। वो सेकुलरिज्म के जो गुंडे घूमते हैं, सेकुलर गुंडे, उनको आग लगी और इन्होंने तभी से शुरुआत कर दी थी। लेकिन सबसे बड़ी जो नरसिंहा राव से मनीष जी, वो तो आग लगी हुई है, खासकर माँ बेटा, बेटा तो खैर उस समय तमीज ही नहीं थी इसको, तो लौंडा ही था। माँ को आग क्यों लगी हुई थी?
अभी भी नहीं है।
हाँ, उसको तो खैर अभी भी नहीं है, लेकिन उस समय तो उसको, उस समय उसको शामिल नहीं कर सकते कि एक जो सबसे महत्वपूर्ण घटनाक्रम है, और अगर कहीं नरसिंहा राव को दूसरा कार्यकाल मिल गया होता, दोबारा वो जीत गए होते, तो निश्चित तौर से सोनिया गांधी जेल में होती। मैं बड़ी गंभीर बात कह रहा हूं। और उसका एक तथ्य बता रहा हूं कि अगर 1995 में नरसिंहा राव दोबारा सत्ता में लौटे होते तो ये सोनिया गांधी जेल में होती मनीष जी। उसका कारण है, और वो उस पर पूरी दुनिया चौंकती, और शायद एक रहस्य जिससे कभी पर्दा नहीं उठा, वो पर्दा उठ गया होता अगले 5 साल में। मनीष जी, राजीव गांधी हत्याकांड हुआ, उसमें आईबी का जो एसआईटी का जो चीफ था वो डी कार्तिकेयन था, और आईबी का जो चीफ था वो था एमके नारायणन। और जब ये जांच शुरू हुई राजीव गांधी हत्याकांड की, तो 1992 में ही, यानी 91 में तो समझिए राजीव गांधी की हत्या हुई थी, और एमके नारायणन को एक तरह से बर्खास्त किया नरसिंहा राव ने, और उसके खिलाफ आपराधिक मुकदमा दर्ज करा के जांच के आदेश दिए थे। और क्यों दिए थे उसका कारण समझ लीजिए कि एमके नारायणन को आईबी चीफ उसको बर्खास्त करके उसके खिलाफ आपराधिक मुकदमा दर्ज हुआ और जांच के आदेश दिए नरसिंहा राव ने। और वो जो डी कार्तिकेयन था, डी के कार्तिकेयन, उसको भी उसके पद से हटा के उसके खिलाफ भी जांच के आदेश दिए। जो भाई आईबी चीफ हत्या हुई राजीव गांधी की और आईबी चीफ को बर्खास्त, उसके खिलाफ आपराधिक जांच, उसका कारण दर्शक समझ लें कि उसमें जो उस समय राम मूर्ति थे प्रदेश congress अध्यक्ष, उन्होंने एक वीडियोग्राफर मनीष जी रखा था, और वो राजीव गांधी हत्याकांड से 3-4 घंटे पहले से वहां पे वीडियोग्राफी वो कर रहा था। तो उसमें वो जो शिवरासन और धनु जिन्होंने, उन सबको उसने वीडियो में कैच किया था, और उसके वीडियो में ये भी था कि वो लोग राजीव गांधी की हत्या करने से पहले किससे किससे मिल रहे हैं, तो वो उसमें बड़ा डिटेल में उसके पास कवरेज थी। और जब इन दोनों को जांच सौंपी गई तो इन्होंने वो वीडियो गायब कर दिया, एमके नारायणन और डीके कार्तिकेयन ने। और उसमें जो प्रदेश congress अध्यक्ष थे राम मूर्ति, उन्होंने बयान दिया कि मुझसे डीके कार्तिकेयन और एमके नारायणन ने कहा कि इस वीडियो का किसी से जिक्र मत करना। जरा सोचिए कि वो ये हत्याकांड की जांच करने जा रहे थे, और वो जो जांच करने वाले थे वो कह रहे थे कि ये वीडियो गायब, उन्होंने वीडियो तो गायब ही कर दिया और कहा कि तुम इसका जिक्र किसी से मत करना। तो ये बात है 6 साल 6 महीने के अंदर खुलकर आ गई थी। और अगर वो नरसिंहा राव होते तो ये डी कार्तिकेयन और एमके नारायणन इन पर लठ चलता और सच सामने आ गया होता। और उसका कारण एक और बता दूं मनीष जी, कि ऐसे नहीं कि जिस आदमी को राजीव गांधी हत्याकांड में इतना बड़ा ब्लंडर या इतना बड़ा पाप करने के लिए नरसिंहा राव ने हटाया था, उस आदमी को जैसे ही यूपीए की सरकार आई, सोनिया गांधी ने एनएसए बनाया, national security adviser MK Narayanan को, और उसके बाद उसको बंगाल का गवर्नर बनाया। तो अपने आदमी की हत्या करके, मैं इस तरह के जिस आदमी की भागीदारी सामने आ गई हो, जिसके खिलाफ आपराधिक केस दर्ज हो राजीव गांधी हत्याकांड में, उसको बंगाल का गवर्नर बना के क्यों खुश कर रही थी सोनिया गांधी, उसको एनएसए बना के क्यों खुश कर रही थी? तो ये सारे रहस्य, क्योंकि नरसिंहा राव की सरकार चली गई और वो चीचा लेदर सरकार आ गई संयुक्त मोर्चा की, और 2 साल के अंदर उन्होंने सारी लीपा पोती करके काम खत्म कर दिया। तो वो जो सोनिया गांधी को जो उसने लाश नहीं घुसने दी थी नरसिंहा राव की, उसका कारण यही था कि उसको तो सोनिया नरसिंहा राव की शकल से नफरत थी कि ये आदमी क्या कर, ये आदमी करता तो सारा खेल खत्म हो गया होता। तो नरसिंहा राव को आज जो प्रधानमंत्री मोदी ने दिया तो वो उनका योगदान जानते हैं कि वो क्या कैसे व्यक्ति थे और क्या उन्होंने देश के लिए किया और कितना बड़ा बयाना उन्होंने ले लिया था। अब बताता हूं मनीष जी, खैराती कि इनको आग क्यों लगी है।
सर खैराती से पहले जरा से इस पे हम लोग कुछ देख लेते हैं कि क्यों सोनिया गांधी की यह तस्वीर जो पार्लियामेंट से आई सर, कि पार्लियामेंट में जब उससे पूछा सोनिया गांधी से कि भारत रत्न मिल गया, आज चूंकि पार्लियामेंट चल रहा है, इसके चेहरे पर देखिए, सोनिया गांधी के चेहरे पर हवाइयां क्या है, और ये कह रही बहुत अच्छा हुआ। ये कहने में कितना दर्द है, जरा देखिए।
Been given Bharat Ratna, ma'am. What do you have to say about it?
Well, I welcome them. Why not?
Been given Bharat Ratna, ma'am. What do you have to say about it?
Well, I welcome them. Why not?
Been given Bharat Ratna, ma'am. What do you have to
ऐसा सांप सूंघा है इस महिला को, मतलब ये congress पार्टी की अध्यक्ष रही, ये सर्वे सर्वा थी, और इस पार्टी के 5 साल तक देश का प्रधानमंत्री रहने वाले को इसे तो जश्न मनाना चाहिए बहुत खुशी करके, लेकिन congress शुरुआत में ट्वीट तक नहीं जारी करती है। नरसिंह राव के लिए दूरदर्शन से कुछ जारी किया गया, जरा उनकी उस पर भी सुन लेते हैं थोड़ा सा।
जहाँ तक के आर्थिक व्यवस्था का सवाल है, काफ़ी हमें कामयाबी इस दिशा में हुई है। पिछले साल जो हमारी परेशानी पास विदेशी मुद्रा नहीं थी, शायद एक हफ्ते के अंदर हम डिफॉल्टर बन जाते और हमारी साख एकदम राख में मिल जाती। ऐसे समय।
बहुत कुछ कहने के लिए है। इतना ही नहीं सर, एक और वीडियो है जो मुझे लगता है चौंकाएगा वो लोगों को कि आप जहां पर आना चाह रहे थे उससे पहले हमने इसका जिक्र भी इसी लिहाज से किया कि 2004 में जब 23 दिसंबर को उनका पार्थिव शरीर congress मुख्यालय लाया जा रहा था delhi की, मैं उस समय पत्रकारिता की एकदम से नया नया था और पता चला कि congress मुख्यालय में पूरी भीड़ लगी हुई है, तो हम लोग एकदम से पूरे, मतलब मैं बतौर रिपोर्टर वहां नहीं था, उसकी रिपोर्टिंग नहीं कर रहे थे, दर्शक के रूप में थे वहां delhi में। और याद आता है कि किस तरह से नचाया जा रहा था, जो उसके बॉडी को ताला लगा दिया गया congress मुख्यालय में। और congress मुख्यालय जो 24 अकबर रोड है उसके ठीक बगल में 10 जनपद का रास्ता जाता है, उसके बगल में शास्त्री जी का घर है और उसी चौराहे पर घुमाया जाता रहा इनकी बॉडी को। देश के तमाम प्रधानमंत्री का पार्थिव शरीर राजघाट पर है। नरसिंह राव को यह सौभाग्य सोनिया गांधी ने नहीं दिया।
नहीं, उसको तो मनीष जी उस पाप की भी जो है सफाया किया प्रधानमंत्री मोदी ने, उनको सम्मान दिया। वो जो प्रधानमंत्रियों का जो बनाया है म्यूजियम, उसमें जैसे नेहरू वैसे नरसिंहा राव है, कोई अलग से नेहरू की अलग कोई मूर्ति नहीं लगाई गई है, तो एक म्यूजियम में उनको स्थान दिया है, prime minister म्यूजियम जो बना है, तो वो एक प्रधानमंत्री मोदी उसका वो योगदान अपना कर चुके कि उनके साथ न्याय हो। और मनीष जी जरा बता रहा हूँ कि कैसे नरसिंहा राव को निपटाया गया, इसीलिए आज जब उनको दिया गया तो मुझको बड़ा सुखद आश्चर्य हुआ कि एक और जिन्होंने वो दौर देखा है 91 से 95 का मनीष जी, जब तक वो रहे, कि एक बड़ी सुनियोजित कैंपेन चली। क्यों चली मैं बता चुका हूँ कि सोनिया गांधी की आग क्यों लगी हुई थी। और ये जो खैराती हैं यही सब थे, इनमें कोई अभी नए लोग नहीं आए कि पहले कोई और लोग थे पूरी तरह से। तब ये सोशल MEDIA क्योंकि था ही नहीं कि नरसिंहा राव को भारत के इतिहास का सबसे भ्रष्ट प्रधानमंत्री इन लोगों ने घोषित कर दिया था, एकदम सिद्ध कर दिया था। फलाना घोटाला, यूरिया घोटाला और शक्कर घोटाला और दूरसंचार घोटाला, दुनिया की बातें की इन्होंने। और ये सब यही चेहरे थे जो अभी आपको प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ, यही राजदीप सरदेसाई, यही पाड़ा, यही एनडीटीवी, यही सब लोग थे उस समय। तब ये लौंडे थे, नए नए थे, बड़े जोश खरोश से जुट गए थे। लेकिन मनीष जी, जिस नरसिंहा राव को देश का सबसे भ्रष्ट प्रधानमंत्री बताते हैं उसके कार्यकाल को, उस समय उन्होंने सिद्ध कर दिया था, इसीलिए वो उनकी 145 सीटें आई 1995 में। कि एक इस बात की कलाई खोली है मनीष जी एस गुरुमूर्ति ने। उन्होंने मनीष जी पर उनका ट्वीट पढ़ा दिखा दीजिए, उसके बाद बात करते हैं कि जरा जो सबसे भ्रष्ट जिसको इन्होंने बताया था, ये खैरातियों का इनका जरा पाप समझिए, ये कैसे पाप करते हैं।
ऐसे गुरुमूर्ति जी की ट्वीट आपने ये 18/5/2019 को है ना? अच्छा, ये नर्स
हाँ, नरसिंह राव के दामाद और उनका नाती 18 मई 2019 को एस गुरुमूर्ति जी से मिलने गए थे। कुछ देर बाद गुरुमूर्ति जी अपने ऑफिस से नीचे आए तो पिता पुत्र की जोड़ी को टैक्सी की प्रतीक्षा करते देखा। तो उन्होंने लिखा कि राव ने भी देश को लूटा होता तो उनके दामाद नाती वाड्रा की तरह शान से रहते। जरा मैं उनका पूरा ट्वीट पढ़े दे रहा हूँ, वैसे मैंने डाल दिया है, दर्शक देख लेंगे।
कि just now former PM Narasimha Rao son in law and grandson met me in my office. A while after they left the office I came down. I saw them waiting for a cab. Compare Rao son in law with Sonia's son. Had Rao also looked like Gandhi's, his son-in-law also would have been like Vadra. Had Rao also looted like Gandhi's, his son-in-law also would have been like Vadra. उन्होंने बहुत साफ लिखा था कि अगर गांधी परिवार की तरह नरसिंहा राव ने लूटा होता इस देश को, तो उनके बेटे, उनके दामाद और उनके नाती सड़क के किनारे खड़े होकर टैक्सी की प्रतीक्षा ना करो तो टैक्सी भी ना चल रहे होते। और ये एस गुरुमूर्ति जिनको परिचित उनको बताने की जरूरत नहीं कि एस गुरुमूर्ति इस देश के सबसे सम्मानित पत्रकारों, लेखकों, विचारकों में से एक हैं। और ये rahul gandhi के बाप को जो इसका जो पाप बोफोर्स कांड है उसका भंडा फोड़ करने वाले एस गुरुमूर्ति हैं। ये और चित्रा सुब्रमण्यम दो ही आदमियों ने वो जो क्वातुर्ची भागा था इस देश छोड़ के, वो एस गुरुमूर्ति और चित्रा सुब्रमण्यम की ही then थी। अन्यथा वो छाती पे, भारत की छाती पे मूंग डलता रहता और हम कुछ ना कर पाते। तो ये वो लोग हैं। उन एस गुरुमूर्ति ने 2019 में, यानी नरसिंहा राव की बाद देहांत हो चुका है, लेकिन वो जब ये ट्वीट उनका ये बताता है कि किस तरह से एक कैंपेन चलाते हैं ये खैराती सब। अब तो खैर इनके बस का नहीं रह गया, लेकिन उस समय कोई सोशल MEDIA नहीं था कि इन्होंने नरसिंहा राव को बिल्कुल लुटेरा और डकैत टाइप का प्रधानमंत्री घोषित कर दिया था। और केवल इसलिए घोषित किया था क्योंकि वो राजीव गांधी हत्याकांड के उस रहस्य को खोलने वाले थे, उस रहस्य को उन्होंने उस गर्दन में हाथ डाल दिया था, जिसका पूछने बाद में प्रियंका गांधी भी 2007 में गई थी कि असली मास्टरमाइंड कौन है। ये जरा इसको इससे जोड़िए मनीष जी, कि वो आदमी प्रियंका, अगर सब कुछ बड़ा न्याय हो गया था, सब पकड़ में आ गए, तो प्रियंका गांधी नलिनी से पूछना क्यों गई थी वो चेन्नई की जेल में, कोयम्बटूर की जेल में, कि असली मास्टरमाइंड कौन है? तो वो असली मास्टरमाइंड को पकड़ने जा रहे थे। और दूसरे जो नरसिंहा राव की उपलब्धि है वो rahul gandhi के बाप की पोल खोलती कि वो कितना नकारा निकम्मा प्रधानमंत्री था, भ्रष्ट प्रधानमंत्री था, कि 5.5 बिलियन डॉलर से जो ला के समझिए 2.5 बिलियन डॉलर पे ले आया था हमारा रिजर्व, उसको नरसिंहा राव 25 बिलियन पे ले गए थे। तो दोनों आदमी में जमीन आसमान का अंतर था, कोई तुलना की ही नहीं जा सकती थी। तो ये नरसिंहा राव का ये पक्ष सामने ना आए, इसलिए इन्होंने जम के उसके खिलाफ कैंपेन चलाई और बाद में तो खैर उनकी लाश तक को अपमानित किया। इन कांग्रेसियों के कहाँ है अपने पाप की पूर्ति करेंगे, कैसे इनको भगवान माफ करेगा। कि दूसरा मनीष जी, एक तो दर्शकों को बता दूं कि नरसिंहा राव अटल बिहारी वाजपेयी को अपना गुरु मानते थे। दो प्रधानमंत्री ऐसे थे जो अपने आप को अटल जी को अपना गुरु कहते थे, एक नरसिंहा राव, दूसरे चंद्रशेखर, जबकि बड़ी आलोचना वो संसद में करते थे, लेकिन वो राजनीतिक गुरु कहते थे।
वो तो खुल करके कहा करते थे गुरुजी।
तो हाँ, तो वो जो है जिस समय 13 दिन के लिए अटल जी बने थे प्रधानमंत्री, तो जब कार्यभार सौंपा नरसिंहा राव ने, तो उन्होंने एक पर्ची अटल जी को दी थी और उस पर्ची में लिखा था कि कृपया एपीजे अब्दुल कलाम से मिल लीजिएगा। तो अटल जी तब तक उनको उनके संज्ञान नहीं था, तो उन्होंने अरुण शौरी से पूछा कि ये कलाम कौन है, वो सीधे वैज्ञानिक थे वो, तो उनको जब बताया गया तो कलाम को बुलाया और वो तब तो 13 दिन में सरकारी गिर गई। कलाम ने बताया कि ये मामला ये है, परमाणु परीक्षण होना है, दबाव में नहीं कर पाए। और उसका भी मनीष जी एक अलग कहानी है, उसको एक दिन हम लोग करेंगे। अच्छी याद आपने दिला दी, बड़ी रोचक कहानी कि क्यों नहीं कर पाए थे नरसिंह राव। अभी उसको डिस्क्लोज नहीं करूंगा, लेकिन हम जिस दिन करेंगे बताऊंगा।
और इससे एक मैसेज भी है सर कि जब आप अपने एक एक वोट से इस देश को कितनी क्षति पहुंचाते हैं। मतलब अटल जी की सरकार 13 दिन की या फिर 13 महीने की चली जाना, या फिर नरसिंह राव का जैसे प्रधानमंत्री का चला जाना, उसके जगह पे जोर तोड़ की जातिवादी सरकारों के आने से, लालू यादवों मुलायम सिंहों के दौर आने से इस देश ने, ये देश कितना पीछे चला गया। और फिर उसके बाद 5 साल के अटल जी की सरकार के बाद मनमोहन सिंह के 10 साल, जो लोग कहते हैं ना कि मनमोहन सिंह के कारण नरसिंह राव मतलब की सरकार की सफलता रही, तो 10 साल ये व्यक्ति, ये मौन मोहन 10 साल तक के गूंगा आदमी इस देश का प्रधानमंत्री रहा। ये व्यक्ति ऐसा निर्लज्ज रहा, अच्छा नहीं लगता सुनने में कि अपने गुरु का सम्मान नहीं करता। ये आदमी प्रधानमंत्री था इस देश का, और नरसिंह राव की बॉडी का अपमान होता रहा उसके राजनीतिक गुरु का, जिसने उसकी जिंदगी बनाई। और ये आदमी ऐसा घरेलू नौकर रहा। इस देश में किसी का सम्मान हो सकता, मनमोहन सिंह का कतई सम्मान नहीं हो सकता।
नहीं नहीं, एहसान फरामोश मनीष जी, एहसान फरामोश कृतज्ञ आदमी, बहुत घटिया किस्म का आदमी, किस तरह सत्ता के लिए समझिए बिका हुआ था कि नरसिंह, अरे इतना तो कह सकता था कि ये मत करो, तो ये इसने नहीं किया। इसने delhi में ना तो उनका अंतिम संस्कार होने दिया और ना ही उनका कोई स्मारक बनने दिया। वो तो स्मारक भी समझिए प्रधानमंत्री मोदी आए हैं तब बना है। तो वो जो परमाणु वाला तो बुला गया एपीजे अब्दुल कलाम से कहा 13 दिन में सरकार गिर गई। लेकिन बताते हैं कि जब अटल जी इस्तीफा देके जा रहे थे तो फिर एपीजे अब्दुल कलाम उनसे मिले और जैसे विश्वास होता है, देखिए बड़े लोग होते हैं, तो एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा कि आप फिर आएंगे और परमाणु परीक्षण हम करेंगे। वही हुआ, 98 में लौट के आया और वो परमाणु परीक्षण हुआ। तो अच्छी याद दिला दी जिन्होंने दिलाया।
बिल्कुल बिल्कुल, और इसी से समझना पड़ेगा कि इसके मायने क्या है। और जो नेहरू का निवास करके एक कहते हैं ना कि प्रॉपर्टी, निजी प्रॉपर्टी बना लिया गया था, उस घर को जब प्रधानमंत्री का संग्रहालय बनाया गया तो आज वहां पर नरसिंह राव का भी सम्मान हो रहा है, जिसको सोनिया गांधी ने उनके चेले से, सोनिया गांधी ने अपमानित नहीं किया सर, उसके चेले नर, ये शर्म की बात है मनमोहन सिंह के लिए, डूब मरने वाली बात थी मनमोहन सिंह के लिए। देश का प्रधानमंत्री ऐसा नपुंसक था कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री का अपने राजनीतिक गुरु का सम्मान नहीं कर सकता।
नहीं मनीष जी देखिए, इसमें खैराती तो मैंने कहा जो congress के पाले हुए कुत्ते हैं इनसे तो उम्मीद नहीं, लेकिन कम से कम भाजपा ही प्रवक्ता इनको कम ये पूछना शुरू करना चाहिए। अब तो नरसिंहा राव को भारत रत्न दिया गया है तो जरा डंका बजा के पूछे इनसे हर तरह से कि ये बताओ कि जिस एम.के. नारायणन को राजीव गांधी हत्याकांड में आपराधिक मुकदमा उसके खिलाफ दर्ज किया था, उसको बर्खास्त किया था, उसको सोनिया गांधी ने बंगाल का गवर्नर क्यों बनाया, एनएसए क्यों बनाया था? ये सवाल पूछे।
क्यों बनाया इस पे?
ये
मुझे लगता है सर इस पर एक मतलब ये एक नैरेटिव इस पे बनना चाहिए कि ऐसा क्यों किया था और क्या सही मायने में सोनिया गांधी सत्ता की ऐसी प्यासी थी कि पति को भी क्या कहा जाए। देखिए हमारे व्यूअर्स कितने गंभीर हैं सर। अब मुकुल जी कह रहे हैं कमलनाथ ने नरसिंह राव को परमाणु परीक्षण की खबर CIA की लीक कर दी थी, जिस वजह से वो परीक्षण नहीं हो पाया था, और हम लोगों ने इस पर चर्चा की, मुझे याद आता।
नहीं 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 मनीष जी, ये मैं मुकुल शुक्ला जी को करेक्ट कर दूं, वो कहानी अलग है, किसी दिन हम लोग बात करेंगे।
हाँ
ये कमलनाथ ने जो लीक की थी वो 74 में जो पहला परमाणु परीक्षण हुआ था तब।
74 वाला पर हाँ थोड़ा कंफ्यूज हो रहा है, हम लोगों ने इसकी चर्चा की है एक शो में सर, वो पूरी जो हम लोगों ने चर्चा इसके लिए की हुई है।
हाँ हाँ।